देश के सबसे बड़े सूबे में इन दिनों बवाल मचा है। बवाल sonbhadra पर है। एक तरफ सियासत तो दूसरी तरफ सवाल। सवाल योगी सरकार से कि आखिर कहां है आपका अपराध मुक्त प्रदेश। sonbhadra हत्याकांड ने दिल दहला कर रख दिया तो प्रियंका को रोके जाने से कांग्रेस हरकत में आ गई। लेकिन अभी भी लाख टके का सवाल यही कि अपराध कब कम होंगे। जिस यूपी में अपराधी कांपने लगे थे, उसी यूपी में हर जिले में कहीं ना कहीं हर रोज अपराधी महिमा मंडन कर रहे हैं। sonbhadra पर तो सियासत चल ही रही है, लेकिन जरा यहां भी नजर डालिए, न तो यूपी में राम राज्य आ पाया और न ही लोगों को न्याय मिल पाया। इस परिवार को देखिए, शाहजहांपुर में अधिकारियों के चक्कर काट काट कर ये परिवार परेशान हो गया। मामला यह भी दबंगई का ही है। इनके गांव में कुछ दबंग पशुपालन की जमीन पर जबरन कब्जा कर एक बड़ा नाला निकाल रहे हैं, जिससे ग्रामीणों को काफी परेशानियां सहनी पड़ेंगी। लेकिन विरोध करने पर मारपीट हो जाती है। पुलिस मामले में न तो कुछ कर पाती है और न दूसरों को करने देती है। इसीलिए अब ये डीएम ऑफिस में धरने पर बैठ गए।
और तब से मेरा जानवर वहाँ बंधते हैं, सब कुछ है, लेकिन हमको इन दबंगों ने कभी वो चीज़ को हाँ छीनना चाहते हैं अपने में जबरिया, तो वो नाला इन्होंने पाट दिया। इन्होंने 8 तारीख में स्टे लिया और 29 तारीख में नाले को पाट दिया।
गाजियाबाद में भी बदमाशों के हौसले बुलंद हैं। एसएसपी के आने के बाद ताबड़तोड़ मुठभेड़ लगातार चल रही है। इसके बावजूद भी बदमाशों के हौसले कम होने का नाम नहीं ले रहे। ट्रॉनिका सिटी इलाके के आजाद पूजा कॉलोनी में दुकान पर बैठे एक शख्स को अज्ञात बदमाशों के द्वारा बेखौफ होकर गोली मार दी जाती है, लेकिन सिर्फ बदमाशों की तलाश ही चल रही है।
कॉल आई थी कि एक व्यक्ति जिसका नाम बरकत है, उसको किसी ने गोली मार दी है। तो पुलिस मौके पर पहुंची और पुलिस ने उसको अस्पताल पहुंचाया। फिलहाल उसका इलाज चल रहा है। उसके लड़के ने एक पुलिस में तहरीर दी है जिसमें उसने दो व्यक्तियों के नाम लिए कि उन्होंने उसके पिताजी के गोली मारी है। तो मुकदमा पंजीकृत किया जा रहा है, अग्रिम कार्रवाई।
पापा है मेरे।
अच्छा, पापा हैं। क्या नाम है?
बरकतुल्लाह।
क्या हुआ था उनके साथ भैया? हम्म।
उनको कोई गोली मार दिया।
sonbhadra हो, शाहजहांपुर या फिर गाजियाबाद हो, हर जगह अपराध अपनी चरम सीमा पर हैं। लेकिन यूपी सरकार कह रही है कि हम अपराध मुक्त प्रदेश बना रहे हैं। कैसे बना रहे हैं वो उन्हें भी नहीं पता। samvaad365 के लिए शाहजहांपुर से रमाशंकर दीक्षित और गाजियाबाद से नदीम शाहीन की रिपोर्ट।